नमस्ते इंडिया, मेरा नाम है सोनिया और आप देख रहे हो मेरा चैनल Babies Care Hub. मेरे आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चे को स्कूल भेजने की सही एज क्या होती है, कब आप अपने बच्चे को स्कूल भेज सकते हो, स्कूल भेजने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है और स्कूल सिलेक्ट करते वक्त आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, और अगर घर पे रह के आपके बच्चे ने स्टडी की है, सिलेबस किया है, तो क्या नर्सरी स्किप करवा के आप अपने बच्चे का एडमिशन एल के जी या यू के जी में करवा सकते हो। तो इन सभी क्वेश्चनों का आंसर आपको मिलेगा मेरी आज की इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि एक माँ की नॉलेज हर एक माँ की नॉलेज बन सके और हर एक बच्चे को बेहतर केयर और बेहतरीन प्रोटेक्शन मिल सके। अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि बच्चों को स्कूल भेजने की सही एज क्या होती है। अगर हम बात करें एज क्राइटेरिया की तो ढाई से तीन साल की जो एज होती है वो परफेक्ट होती है बच्चों को स्कूल भेजने के लिए। अगर आपका बच्चा ढाई से तीन साल का है तो आप उसे ईजिली स्कूल भेज सकते हो, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बट हम हरियाणा में रहते हैं तो यहाँ पे अभी एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से ये चल रहा है कि कुछ टाइम में शायद 2025 तक ये लागू हो जाएगा कि फ़र्स्ट क्लास में गवर्नमेंट स्कूल में छः साल के बच्चे को एडमिशन मिलेगा। बट अभी ऐसा नहीं है और ये डिपेंड करता है स्कूल टू स्कूल और आप किस जगह पे रहते हो ये उसके हिसाब से भी डिपेंड करता है। बट ढाई से तीन साल की जो एज है उसमें अपने बच्चे का स्कूल स्टार्ट करवा सकते हो, वो एक परफेक्ट एज है। सेकेंड चीज़, स्कूल भेजने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, आपको अपने बच्चे के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें चेक करनी है जिससे कि आप श्योर हो जाओ कि अब आपका बच्चा ईजिली स्कूल जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नंबर एक, आपका बच्चा अच्छे से चल सकता हो, रन कर सकता हो, वॉक कर सकता हो, ये चीज़ आपको देखनी है। नंबर दो, क्या आपका बच्चा अच्छे से बोल पाता है, कम्युनिकेट कर पाता है? अगर बच्चे को पोटी आई है या सुसु आया है, क्या बच्चा बोल सकता है कि उसे सुसु आया है, उसे पोटी आई है? क्योंकि जब हम स्कूल में बात करने जाते हैं तो बहुत सारे प्ले स्कूल्स ऐसे होते हैं जो ऐसा बोलते हैं कि आप बच्चे को डायपर पहना के भेज दीजिए, हम टाइम टू टाइम चेंज करेंगे, हम टाइम टू टाइम चेक करेंगे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट मैं अपनी बात करूँ पर्सनली तो मैं इस चीज़ पे ट्रस्ट नहीं करती हूँ, क्योंकि अगर हमारा बच्चा बोल पाता है कि उसे पोटी आई है या उसे सुसु आया है तो इससे अच्छी बात नहीं है। हम किसी दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं हो सकते या ट्रस्ट नहीं कर सकते कि टाइम टू टाइम उस बच्चे का डायपर चेंज किया जा रहा है या चेक किया जा रहा है, इस चीज़ पे हम नहीं ट्रस्ट कर सकते ईजिली। तो ये श्योर आप ये श्योर आपको देखना है कि आपका बच्चा अच्छे से बातचीत कर पाता हो, वो अच्छे से बता पाता हो कि उसे पोटी आई है या उसे सूसू आया है। थर्ड चीज़, आपका बच्चा सिर्फ दूध के ऊपर डिपेंड ना हो, क्योंकि क्या होता है कि कई बच्चे दो ढाई साल की एज तक सिर्फ दूध दूध पीते हैं। इनफैक्ट मेरी एक फ्रेंड है, उसकी बेटी है जो कि अभी मेरे बेटे की एज की है, वो अभी थोड़े दिन पहले साढ़े तीन साल की हुई है।
और स्कूल भेजने तक वो सिर्फ बोतल से दूध पीती थी या गिलास से दूध पीती थी, अदर कोई भी चीज़ वो नहीं खाती थी, तो उसके लिए बहुत प्रॉब्लम थी उसको स्कूल भेजने में। तो आप इस चीज़ को इंश्योर कीजिए कि आपका जो बच्चा है वो सिर्फ दूध पे डिपेंड ना हो, वो एक प्रॉपर मील लेता हो, नाश्ता हो गया, लंच हो गया, ब्रेक ब्रेकफास्ट हो गया, डिनर हो गया, ताकि वो अच्छे से जब स्कूल में जाए आप उसे खाना दे सको और वो अच्छे से वहाँ पे खाना खा भी सके। थर्ड चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि क्या आपका बच्चा जब भूख लगती है बताता है कि उसे भूख लगी है या उसे प्यास लगी है, और अगर वो ये चीज़ें बता पा रहा है तो अगर उसे रोटी की बाइट करके दे दी जाए तो क्या बच्चा उनको उठा के खा सकता है, या पानी की बोतल दे दी जाए तो क्या बच्चा बोतल ओपन करके पानी पी सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि दो साल की एज तक आपके बच्चे की जो वैक्सीनेशन होती है क्या प्रॉपरली वो हो चुकी है, इस चीज़ का आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आपके बच्चे की वैक्सीनेशन हो चुकी है दो साल तक की, ताकि आप उसे बाहर जब भेज रहे हो तो उसे किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना आए। तो इन सारी बातों का आपको ध्यान रखना है। अगर ये जो सारे क्वेश्चन मैंने किए हैं अगर इनका आंसर यस है तो आप अपने बच्चे को ईजिली स्कूल भेज सकते हो, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बट कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चे होते हैं जो दो साल की एज में अच्छे से बातचीत करते हैं, वो करते हैं, रन करते हैं, उन्हें बोलना आता है कि मुझे भूख लगी है, मुझे प्यास लगी है। तो अगर आप दो साल की उम्र में या सवा दो साल की उम्र में आपके बच्चे के अंदर ये चीज़ें हैं और आप बच्चे का play school ज्वाइन करवाना चाहते हो तो भी आप करवा सकते हो, उसमें भी किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, आप बच्चे को स्कूल भेज सकते हो। क्योंकि अगर मैं पर्सनली अपनी बात करूँ तो 2020 में मेरा बेटा दो साल का हो गया था और हमने सोचा था कि हम ढाई साल की एज में 2021 में उसका एडमिशन करवाएंगे। बट जब 2021 में, जैसा कि हम हरियाणा में रहते हैं और यहाँ पे अप्रैल में एडमिशन होते हैं, जब हमने उसका एडमिशन करवाने की सोची तो कोरोना की वजह से स्कूल्स बंद थे और ऑनलाइन स्टडीज़ चल रही थी, तो हम उसका एडमिशन नहीं करवा पाए। फिर जब हमने अब 2022 में, अब जब वो साढ़े तीन साल का हुआ है तो लास्ट मंथ ही हमने उसका एडमिशन करवाया है। तो अगर किसी वजह से आप एडमिशन नहीं करवा पा रहे हैं ढाई से तीन साल की एज में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आप पेशेंस रखें और इस बात की टेंशन ना लें। आप तीन साल की एज में करवा दें या साढ़े तीन साल की एज में करवा दें, बट इन चीज़ों का ध्यान रखें कि आपके बच्चे में ये सारी चीज़ें हैं एडमिशन करवाने से पहले, बच्चे को स्कूल भेजने से पहले। अब बात करती हूँ कि अगर आप अपने बच्चे के लिए स्कूल सिलेक्ट कर रहे हो कोई, तो उसके लिए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़, स्कूल के स्टैंडर्ड पे कभी भी ना जाएं कि स्कूल का इतना नाम है, इतना बड़ा स्कूल है तो वो बहुत अच्छा स्कूल होगा, या फिर मेरे पड़ोसी उस स्कूल में भेजते हैं तो मैं भी उसी स्कूल में भेजूँगी, या फिर हमारे रिलेटिव वहाँ भेजते हैं तो मैं भी वहीं भेजूँगी। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनकी मतलब सोच ऐसी होती है कि हाँ वो वहाँ भेज रहा है तो मैं भी वहीं भेजूँगी, बहुत अच्छा स्कूल है। ऐसा कभी ना करें। अपने बच्चे के लिए जो भी स्कूल चूज़ करें वहाँ पे जाएं, प्रिंसिपल से मिलें, टीचर से मिलें, क्लासरूम देखें, स्कूल का एटमॉस्फेयर देखें, प्लेग्राउंड देखें। इस तरह से इन सारी चीज़ों का आप ध्यान रखें, तभी आप स्कूल का सिलेक्शन करें अपने बच्चे के लिए। सेकंड चीज़ आपको ध्यान रखनी है, सेकंड चीज़ बताने से पहले अपना छोटा सा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करती हूँ कि अभी जो लास्ट मंथ हमने हमारे बेटे का एडमिशन करवाया है, तो हम दोनों, मैं और मेरे हस्बैंड कम से कम दस स्कूलों में हम लोग गए हैं और दस स्कूलों में जाने के बाद फाइनली हमने एक स्कूल डिसाइड किया। तो वो पेरेंट्स को जाके देखना होता है कि कौन सा स्कूल हमारे बच्चे के लिए अच्छा है, कौन सा नहीं, तभी आपको ये चीज़ डिसाइड करनी चाहिए। अब सेकंड चीज़ की बात करती हूँ कि बच्चे का एडमिशन करवाने से पहले जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट बात होती है, जो कि पेरेंट्स को ध्यान रखनी चाहिए, वो ये है कि आप बच्चे का जो स्कूल है वो घर के पास हो, वो ज़्यादा दूरी पे ना हो। क्योंकि अभी ये बच्चे की स्टार्टिंग होती है, अभी बच्चा स्टार्ट करता है घर से बाहर जाना, मम्मी से दूर रहना, फैमिली से दूर रहना, तो उसके जो दो तीन घंटे का वो टाइम होता है उसे उस पर बर्डन नहीं बनाना चाहिए। अगर बच्चे का स्कूल है दूर है, वो रिक्शा में जा रहा है, ऑटो रिक्शा में जा रहा है, बस में जा रहा है, तो बच्चा कितना मतलब इसमें टायर्ड हो जाता है, उसको अच्छा नहीं लगता ये सारी चीज़ें। तो ये आपको ध्यान रखना है, आप ये श्योर कीजिए कि आपका बच्चे का जो स्कूल है वो घर के पास ही हो, क्योंकि मेरे बच्चे का जो स्कूल है वो वॉकिंग डिस्टेंस पे है और हम जब सुबह मैं जाती हूँ तो हम लोग चल के जाते हैं पैदल, और आती भी हूँ जब उसके लेकर स्कूल से तो हम पैदल आते हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। जब आप बच्चे को स्कूल से लेके आ रहे हो, रोड के ऊपर चल रहे हो, आप बच्चे को व्हीकल्स की पहचान करवा सकते हो, आप बच्चे को बता सकते हो कि रोड ऐसे क्रॉस करना है, वो सारी चीज़ें देखता है, उसे बाहर की दुनिया का पता चलता है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं आपके लिए भी और आपके बच्चे के लिए भी। और थर्ड चीज़, अगर आपके बच्चे का स्कूल दूर है और अनफॉर्चुनेटली कोई ऐसी चीज़ हुई है कि आपको सडनली स्कूल जाना पड़े, तो आप कैसे इतनी दूर मतलब ये चीज़ मैनेज करते हो, क्योंकि ये तो ज़रूरी नहीं है कि सबके पास स्कूटी हो, सबके पास गाड़ी हो। तो इसीलिए क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं, उनकी स्कूलिंग अभी स्टार्ट हुई होती है, पता नहीं चलता कि बच्चे का मूड कब कैसा है। कई बार बच्चे रोने लग जाते हैं। जब मैं आ, मेरे बेटे के लिए स्कूल में बात करने गई तो आ, बच्चा रो रहा था कि मम्मी मुझे मम्मी चाहिए, तो टीचर ने एकदम से फ़ोन किया मम्मा के पास और दस मिनट में मम्मा उनकी स्कूल में थी। तो ये चीज़ आपको देखनी है कि अगर आपके बच्चे को आपकी नीड है, बच्चा कभी रो रहा है या उसे कभी मम्मा पापा ज़रूरत होती है, तो आप जल्द से जल्द बच्चे के पास पहुँच पाए ताकि आपका बच्चा खुश रहे और अपन उसका जो वो स्कूल टाइम है तीन घंटे साढ़े तीन घंटे, वो उसे इंजॉय कर पाए, उस पर बर्डन ना बने। तो आपको इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। फोर्थ चीज़, कई बार क्या होता है कि फाइनेंशियली या फिर कोरोना की वजह से इतना लॉस हुआ है या फिर अदर किसी फैमिली प्रॉब्लम की वजह से आप ढाई से तीन साल की एज में अपने बच्चे को स्कूल नहीं भेज पाते और बच्चे को घर ही स्टडी करवाते हो, एक्टिविटी करवाते हो, उसे सिलेबस करवाते हो, तो आप ये सोचते हो, पेरेंट्स ये सोचते हैं कि हम नर्सरी स्किप करवा के एलकेजी में करवा दें या यूकेजी में करवा दें, आप बिल्कुल करवा सकते हो। क्योंकि मेरी एक फ्रेंड है, उन्होंने कोरोना टाइम में अपनी बेटी को घर पे ही स्टडी करवाई और अब उन्होंने अपनी बेटी का एडमिशन एलकेजी में करवाया है नर्सरी स्किप करवा के। तो ये चीज़ हम डिसाइड, पेरेंट्स नहीं डिसाइड कर सकते। आप जब स्कूल जाओगे तो जो टीचर्स होते हैं वो बच्चे से कम्युनिकेट करते हैं, सिलेबस के बारे में पूछते हैं, रिटर्न रिटर्न करवाते हैं, वर्बली पूछते हैं। तो जब टीचर इस चीज़ से सेटिस्फाई होते हैं कि यस बच्चे को सिलेबस आता है, हम उसका एडमिशन एल के जी या यू के जी में ले सकते हैं, तो तभी आप बच्चे का एडमिशन एल के जी या यू के जी में करवा सकते हो, क्योंकि हमें सिलेबस नहीं पता होता। और अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि अभी हमारा बच्चा छोटा है, या फिर कई पेरेंट्स होते हैं, हमारा एक फ्रेंड्स का ग्रुप है, उसमें कुछ टाइम पहले मेरी एक फ्रेंड का कमेंट आया कि उसने सजेशन मांगा कि मेरी बेटी ढाई साल की हो गई है, क्या मैं उसे स्कूल भेज दूँ? तो मेरी बहुत सारी फ्रेंड्स ने कमेंट किया कि नहीं, बहुत गर्मी है, क्यों स्कूल भेजना है, घर पर ही स्टडी करवाओ। तो अगर आप अपने बच्चे को घर पे स्टडी करवाना चाह रहे हो तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप स्कूल की जो साइट होती है वहाँ पे आपको सिलेबस मिल जाता है, या कोई बच्चा उस सेम स्कूल में जा रहा हो तो वहाँ बच्चे से आप सिलेबस पूछ सकते हो, या स्कूल के जो टेम्पलेट्स आते हैं उनसे आप सिलेबस देख सकते हो। अगर आप सिलेबस घर पे बच्चे को कवर करवा सकते हो ईजिली, बच्चे को बर्डन नहीं लग रहा है, आप उसे इन्वॉल्व कर सकते हो, एक्टिविटी करवा सकते हो, तो बहुत अच्छी बात है। आप बच्चे को घर पे सिलेबस करवाइए और फिर अपने बच्चे का जब आप आपके हिसाब से आपको सही लगता है तो आप अपने बच्चे का एडमिशन नेक्स्ट क्लास में करवा सकते हैं, टीचर से बात करके, प्रिंसिपल से बात करके, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। I hope कि मैंने आपको जो सारी बातें बताई हैं उनसे न्यू पेरेंट्स को, जिनके बच्चे स्कूल में जाना स्टार्ट करेंगे या जो स्कूल में भेजने के लिए सोच रहे हैं, उनको ज़रूर हेल्प मिलेगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी बात आप मुझसे पूछना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर कमेंट कीजिए। और अगर कोई सजेशन हो, क्योंकि मैंने भी लास्ट मंथ अपने बेटे का एडमिशन करवाया है और अभी मैं देख रही हूँ कि वो कैसे स्टडी कर रहा है, वो हर रोज़ आके हमें यहाँ बताता है कि मैंने ये सीखा है, ये सीखा है, वो सुनाता है। तो मैं जल्दी ही इस पर भी एक अपडेट डालूँगी कि मेरे बेटे ने एक महीने के अंदर क्या सीखा है। और अगर आपके बच्चों का भी स्कूल स्टार्ट हुआ है तो आपका कोई सजेशन मेरे लिए है तो प्लीज़ मुझे बताइए। Thank you so much, thank you for watching.